हेलो जय हिंद, नमस्कार और सभी को जय श्री राम। दोस्तों आज की debate थोड़ा अलग होने वाली है। आज की debate इंडियन पॉलिटिक्स से ना हो करके आज की debate के अंदर भूखे नंगे पाकिस्तानियों के भूखे नंगे सुअरों ने जो कायराना हरकत, जो हमला किया है वैष्णो देवी से आने वाली बस पर, जो जयपुर से गई थी और वैष्णो देवी से कटरा के आसपास का ये सीन है, ये उसी पर आज की debate होने वाली है। हालांकि ये debate तो होनी नहीं चाहिए, इन्हें डायरेक्ट निपटा ही देना चाहिए, पर फिर भी ट्रेलर है, हम सनातनी हैं, हम पहले बता के इनकी तरह से नहीं छुप के वार करते, हम इन्हें बता के मारते हैं। और जल्द ही हमारी आर्मी भी इनको वही इनकी औकात दिखा देगी। ये कीचड़ के सुअर जो हैं ये वही पसंद करते हैं, इनकी हरकतें देखकर पूरे भारत का खून खौलता है और इनके साथ वही करना चाहिए जैसे एयर स्ट्राइक की थी, उससे भी कुछ बड़ा इस बार होना चाहिए। तो आइए पहले चलते हैं debate में, देखते हैं कि इनका क्या हाल किया गया है।
Our enemy is not the Lashkar-e-Taiba. Our enemy is not the Jaish-e-Mohammed. Our enemy is the Pakistan Army.
अच्छा,
That is the head of the snake. Hafiz Saeed is not the villain. The villain is General Asim Munir. We need to get our head straight. The problem is the Pakistan Army.
बस दहशतगर्दी यही मालूम है आपको, यही इसी को कहते हैं दहशतगर्दी।
Pakistan has an endless supply of jihadis, Arnab.
Major Gaurav, यही दहशतगर्दी है।
They have hundreds of thousands of illegal and legal madrasas. They can keep on sending jihadi after jihadi after jihadi. आप मारते रहिए, भेजते रहेंगे वो। उनके पास endless supply है जिहादियों की। सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर थोड़ा ना पाए जाते हैं पाकिस्तान में, साइंटिस्ट थोड़ा ना है पाकिस्तान में। पाकिस्तान में जो है वो भेजेंगे। They will send whom they have and they will keep on sending unless you punish the Pakistan army. This will not stop, Arnab. For the next 100 years it will not stop. You have to punish the Pakistan army like you did in 1971.
अभी मैं ये बताऊंगा कि दहशतगर्दी सिर्फ असले से नहीं होती। दहशतगर्दी जो आप लोग अभी दहशतगर्दी कर रहे हैं, मेजर गौरव भी और अर्नब भाई आप भी, कि बात ऐसा है कि खिलाड़ी तो सफीर होता है। आप खेलों पे पाबंदी और कैसे कैसे दहशतगर्दी की बातें कर रहे हैं आप लोग।
कोई सफीर नहीं होता, लालची है ये, इनको लालच आ रखी है।
आप दहशतगर्दी, आप अपनी जुबान से दहशतगर्दी करते हैं, आप दहशतगर्दी फैलाते हैं अपने लफ्जों से, अपने लोगों से, अपने लोगों से, अपनी हुकूमत बनाने के लिए, अपने लोगों को मरवाने तक सब कुछ आप खुद करते हैं, आपकी हुकूमत कर रही है।
कोई सफीर वफीर नहीं है। जो पाकिस्तान के साथ खेले वो गलत कर रहा है मुल्क के साथ।
इस वक्त उन्होंने ओथ लेने के लिए ये कुछ जो कुछ किया, कश्मीरियों को मरवाया, आप लोगों ने खुद मरवाया, ये मोदी सरकार ने मरवाया ताकि अपोजिशन वाले चुप रहे।
एक मिनट, एक काम यार ये आदमी क्यों इतना अनपढ़ है यार, क्यों इतना अनपढ़ आदमी
मैं बार बार हर चैनल पे मैं कह रहा हूँ कि
अरे
है?
झूठ बोलते हैं आप झूठ बोलते
एक मिनट, अरे एक मिनट,
Why is the person so
हैं,
अरे एक मिनट,
illiterate?
आप झूठ बोलते हैं, अनपढ़ आप हैं, आप अनपढ़ हैं कि
एक minute, 1 minute, 1 minute, Irshad Ahmad Khan एक मिनट, इरशाद अहमद खान एक मिनट रुकिए, अरे
So illiterate.
आप खिलाड़ी सफीर होते हैं कि जी
रुकिए एक मिनट, अरे रुकिए एक मिनट,
कितना
खेल बंद कर दो,
अरे रुक जाइए एक मिनट,
अनपढ़ किस्म का,
मुंह बंद करो, अपना मुंह बंद करें आप,
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए,
कितना।
खेल बंद करते हैं, अगर मुंह बंद करें तो
चिल्लाइए मत, मेरी बात सुनिए,
I'm so sad for you.
दहशतगर्दी बंद हो जाएगी।
I'm so sad for you.
चिल्लाइए मत, मेरी बात सुनिए, एक मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए।
चिल्लाइए मत, चिल्लाइए, झूठ बोल रहे हैं आप पिछले एक हफ्ते से, एंग्लो से लेके अभी तक आप
कितना so sad for you.
ये Hafiz Saeed ने क्रेडिट ली है, उन्होंने कहा है कि मैंने करवाया, और इधर इरशाद अहमद खान कह रहे हैं, अरे आप मेरी बात सुनिए, मेरी बात खत्म करने दीजिए।
बकौल आपके और मेजर गौरव आर्या के क्या ये जी,
अरे एक बात बताइए इरशाद, इरशाद आप बहुत बोलते हैं ना, तो मेरे सवाल का जवाब दीजिए। तब इतना बोलते हैं तो मेरी इतना बोलते हैं सुन के बोलिए।
मैं सच बोलता हूं इसलिए बोलता हूं,
ये प्रॉब्लम है आप पाकिस्तानियों की, बिना सुने बात करते हैं। सुनिए फिर बोलिए, सुनिए फिर बोलिए।
बात की है।
मेरा सवाल यह है, कि जिस टेररिस्ट ने एक 2 साल के बच्चे को मारा, सीधा सवाल है, सीधा जवाब दीजिए, जिस टेररिस्ट ने एक 2 साल के बच्चे को मारा वो टेररिस्ट और उस टेररिस्ट ग्रुप को आप कायर मानते हैं कि नहीं? कावर्ड, कायर, कावर्ड। बोलिए हाफिज सईद कायर है, बोलिए हाफिज सईद कायर है, बोलिए हाफिज सईद कायर है, बोलिए लश्कर तोयबा कायर है, बोलिए हिम्मत है तो बोलिए।
आप सुनिए जरा पहले। नहीं, आप गलत बात कर रहे हैं। नहीं, आप कायर हैं, आप झूठे हैं, आप झूठे हैं, आप झूठ बोलते हैं, आप झूठा इल्जाम लगाते हैं मुसलमानों पे, झूठे हैं आप लोग, बिल्कुल झूठ बोलते हैं, झूठा इल्जाम लगाते हैं।
कायरता दिखाते हैं मेरे प्रोग्राम पर, शर्म नहीं आती? कायर कहीं के आप लोग,
जरा सुनिए बात, एक इंसान का कत्ल इंसानियत का कत्ल है।
कायर है कि नहीं बताइए मुझे। पहले बोलिए जिसने 2 साल के बच्चे को मारा वो कायर है कि नहीं?
2 साल के बच्चे को मुसलमान नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
बोलिए आज, बोलिए, बोलिए। एक बच्चे को मारते हो, एक बच्चे पे गोली चलाते हो, एक बच्चे और उसकी मां को मार डाला।
जो ये काम करते हैं, जो दहशतगर्द है, वो कभी भी मुस्लिम नहीं होते, बिल्कुल कायर है। आप मेरी बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए, शोर ना मचाइए, आप शोर मत मचाइए, आप शोर ना मचाइए,
गौरव, इन्होंने एक बच्चे को, ये कायर, एक बच्चे को और उसकी मां को मार डाला जो जयपुर से थे, जयपुर से थे,
अर्नब, आपको एक बात पता है,
आप शोर ना मचाइए, शोर ना मचाइए,
जयपुर
इन लोगों ने लश्कर
शोर में
से थे,
तैयबा के हेड,
अपनी जुबान ना दबाइए।
वैष्णो देवी जा रहे थे,
मैं आप
इन्होंने
हिंदू थे, सनातनी थे।
गौरव सुनिए, आपने बहुत बोला, आपने बहुत बोला।
आपने मारा, आपने उस बच्चे को क्यों मारा?
अर्नब,
क्योंकि वो हिंदू बच्चा था।
दहशतगर्द है वो मुसलमान हो ही नहीं सकता।
आपने क्यों मारा?
जो दहशतगर्द होगा वो मुसलमान नहीं है।
क्योंकि वो हिंदू बच्चा था, वो भारतीय बच्चा था।
जो दहशतगर्द है वो हम में से नहीं है। जो दहशतगर्द है वो हम में से नहीं है।
अरे भाई, अरे आप लोग तो, अरे
अरे तुम्हारी पूरी कौम दहशतगर्द है यार, क्या बात कर रहे हो?
दहशतगर्द है मुसलमान नहीं है। इस्लाम कभी भी नाजायज कत्ल की इजाजत नहीं देता है।
सारे के सारे पाकिस्तानी दहशतगर्द हैं।
एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल होता है।
हमें
लेकिन आप जो जुबानी
ये सब झूठ मत बोलो, ये इंसानियत का कत्ल पूरी
ये अगर क्रिकेट खेलेंगे ना, मैं तो
झूठ बोलते हैं, आप
इंसानियत का कत्ल है।
बॉयकॉट कर रहा हूं उन कंपनियों को जो क्रिकेट
क्या बच्चों वाली बातें कर रहे हो, क्या
पाकिस्तान पे इल्जाम लगाते
का समर्थन करते हैं।
बच्चों वाली बात कर रहे हो?
जो मेरे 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 पाक आर्मी के एक ये झूठ लिखा नहीं है, सच बोल रहा हूं मैं।
एक इंसान का कत्ल, ये कहां झूठ लिखा है ये? अरे छोड़ो ये सब ऐसी, ये सब झूठ बोलते हैं, सब झूठ बोलते हैं।
अभी बोलने दो, बोलने दो, आधा घंटा आप लोगों ने झूठ बोला, एक लम्हा सच सुन लो।
एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है।
बिल्कुल पूरी इंसानियत का कत्ल है।
सब फ्रॉड।
और उससे आप बाज नहीं आते।
420 नंबर 2 का काम, पूरा नंबर 2 का काम है, नंबर 2 का पूरा का पूरा, पूरा का पूरा।
आप 420 लोग हैं, आप 420 लोग हैं, आप दूसरे की जुबान दबाने की कोशिश करते हैं। आप बात सुनिए, मेरे पाक आर्मी के जवान जो शहीद हो रहे हैं, मैं हाफिज सईद साहब इस्लाम की तबलीग देते हैं, जेल में क्यों डालेंगे वो?
अच्छा, खुद हाफिज सईद को जेल में डाला है, अब इसका वकील बन रहा था। हाफिज सईद को जेल में डाला है, जेल डाला नहीं, जेल में डाला है कि नहीं हाफिज सईद को?
जब तबलीग देते हैं इस्लाम के अंदर, वो दहशतगर्द, जो भी दहशतगर्द होगा वो जेल में जाएगा, जो
अरे हाफिज सईद को जेल में डाला है कि नहीं?
एक ही सवाल है,
भी दहशतगर्दी होगा वो रंग लाएगा इंशाअल्लाह।
सुनो इरशाद पटवारी, इरशाद
बस
Major Gaurav Arya,
पटवारी मेरी बात सुनो, इरशाद पटवारी मेरी बात सुनो, इरशाद पटवारी मेरी बात सुनो।
गौरव चपरासी बात सुनो मेरी, चपरासी मेरी बात सुनो, मेजर गौरव चपरासी मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो।
तुम्हारा कायद चोर है नवाज शरीफ, भीख मांगने के लिए आया था हमारे प्रधानमंत्री के पास।
आपकी दहशतगर्दी के बावजूद आपको मैसेज भेजे हैं, मोहब्बत करता है, रंग देता है, लेकिन क्योंकि आप
पटवारी चोर करप्ट आदमी है, पटवारी है नवाज शरीफ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पटवारियों की है, पटवारियों की सरकार है तुम्हारी।
मैं
नबी का गुलाम है, सर कलम करेगा, लेकिन इंसान की
बस कर दें, क्या हो
आरज़ू कंटिन्यू.
तो चुप करे ओए
गया? कहीं फट मत जाइएगा जाके, क्या बोले जा रहे हैं?
नाजायज
यार, ये जेब कतरा है, पता नहीं कुछ कुछ बोलता है ये, इसके गुलाम है उसके गुलाम है, तुम हो गए जाओ यहाँ से।
सच सच बोलता है।
There is nothing called the TRF.
चुप है Patwari, अब पटवारी निकल यहां से, पटवारी पटवारी निकल यहां से।
मैं हूँ ये पुत्र आप हैं, आपका पटवारी का चपरासी, चुप कर जाओ, चपरासी हो।
Can I go घर में घुसकर मारेंगे।
Decide. Let the democratically elected government decide. You are not elected government.
Pulwama के 12 दिन बाद आपको मारा था बालाकोट में, घर में घुसकर मारेंगे।
There's an elected government.
जी अर्नब, उसी तरह जिस तरह अभिनंदन ने मारा था ना, उसी तरह मारेंगे ना Arnab, उसी तरह
There is an elected government in New Delhi. Let that government decide, not some channel or some
जिसको जिसको छोड़ने
मारना है ना, तो आ जाओ।
an individual on national channel.
आए थे और Army chief की टांगें कांप रही थी,
Let Modi decide. Let your foreign
जी, तभी तो
माथे पे पसीना था,
minister decide.
आपने अभिनंदन को भेजा था
Let them decide the future course.
माथे पे पसीना था, माथे पे पसीना था। कमर जावेद बाजवा की टांगें कांप रही थी sir, Qamar Javed Bajwa की टांगें कांप रही थी, सर पे पसीना था।
गौरव, इसीलिए अभिनंदन को भेजा था। यार, you could have done a better job.
I mean,
अरे वाह वाह,
that's all hearsay.
दहशतगर्द हैं आप
There is no peace in Kashmir.
General Bakshi,
No peace in Kashmir, and
Arnab, this is a
General Bakshi
abrogation of Article 370 is showing its signs.
very timed, planned provocation.
What's happening in
It has been timed with the inauguration of the new government. They
you've said that.
Ji Bakshi साहब, आप last election पे भी, Modi के last election पे भी यही हुआ था।
think Modi has gone weak. I think the Prime Minister should show them what is the difference between Modi 2.0 and Modi 3.0.
आप खुद कराते हैं सब कुछ और उसके बाद कहते हैं Pakistan ने कराया। अपने बंदों को मरवाते हो, शर्म नहीं आती है?
It is a deliberate affront.
खुद बंदों को मरवाते हो, कभी सिखों को मारते हो, कभी कश्मीरियों को मारते हो, कभी मुसलमानों को मारते हो, कभी शिदत को मारते हो।
It is an affront to our national honor that you choose to kill innocent women and children.
शर्म करो, शर्म, शर्म करो।
You not only caused the bus,
लानत हो आपकी
घर पे बम गिरेगा अभी, रुक जाना
you shoot the driver, caused the bus to go
दहशतगर्दी पे।
साहब, तुम्हारे
अभी अभी
down apart.
घर पे बम गिरेगा, घर
अभी खिलाड़ियों को
Let these
पे,
मारने की कोशिश कर रहे हैं,
cowards come out of their cover
even field apartments के ऊपर,
अभी cricket पे हमला कर रहे हो।
and fire on those people who are
वहीं पे गिरेगा, वहीं पे,
शर्म करो, शर्म।
trying to crawl out
even field पे।
Shame on you,
Gaurav, 1
of that bus.
shame on you.
minute, Gaurav, 1 minute, 1 minute, 1 minute.
अभी Cricket पे
तुम कह रहे थे ना,
General Bakshi, only General
दहशतगर्दी का हमला,
एक
Bakshi and Major Janjua.
अभी क्रिकेट पे हमला कर रहे हो,
इंसान का
Only General Bakshi and Major
अभी
कत्ल पूरी इंसानियत का
Janjua.
खेलों पे हमला कर रहे हो, अभी खिलाड़ियों पे हमला कर रहे हो,
कत्ल होता है। 10 कत्ल हुए हैं मियां, 10 कत्ल किए हैं तुमने और 34 और वहां अपनी सांसें गिन रहे हैं।
अभी खेलों पे हमला कर रहे हो, खिलाड़ियों पे हमला कर रहे हो, क्रिकेट पे।
Three. It was a day of celebrating India's rise to the global stage as a super economic powerhouse, something which a bankrupt Pakistan can never have. So the problem with them, Gaurav, is that they have an inferiority complex.
बस
Right.
And that's why they respond by saying, let's carry out a terrorist attack here and there.
Gaurav Arya, Arnab Goswami, your Prime Minister was saying
one small intervention, Arnab.
And then when we kill, when we...
get 400 plus seats.
One intervention here, Arnab. I would like to correct you and disagree with you. Pakistan does not have an inferiority complex. Pakistan is inferior. अब आगे बढ़िए।
Okay, Gaurav Arya, Pakistan is inferior. आ जाओ ना, लड़के देखो ना, टेलीविजन पे बैठ के बड़की घुमाते हो, लड़के देखो ना, और लड़के देखो ना,
अच्छा, एक मिनट, एक और चीज, एक मेजर जंजुआ, एक और चीज। It is not take you to the laundry, it is take you to the cleaners. आप पहले मुहावरा ठीक करिए अपना।
और लड़के देखो ना, लड़के देखो ना, आओ ना।
It is not take you to the laundry, कैसी बात?
पहले अभिनंदन को भेजा था, जो उसकी हमने धुलाई की थी और जो उसको फिर हमने सूट तोहफे में दिया था, वो भूल गए हो क्या?
तो अभिनंदन की धुलाई करी थी। 100 सुअर एक शेर को घेर लेते हैं, 100 सुअर ने एक शेर को घेर लिया तो कौन सी बड़ी बात कर ली? अभिनंदन अभिनंदन अभिनंदन, वो सारे सुअर ने एक शेर को घेर लिया।
100 सुअर ने हमने तुम्हारे घर में घुस के, Gaurav, you can not change the facts.
अरे कोई घर में घुस के नहीं।
दोस्तों मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती, इनके पास खाने को तो दाने नहीं है, घर में ये आटे के लाले पड़े हुए हैं और ये हथियार कहाँ से ले आते हैं यार, ये चीज़ समझ नहीं आती है। थोड़ा कमेंट करके बताएं कि क्या है क्या नहीं। बाकी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑन कर दें। फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।